नमस्कार साथियों, आज हम इस वीडियो में आपके लिए लेकर आए हैं पीटीआई अध्यापकों के लिए जींद जिले से खबर। बानवेवें दिन भी जारी रहा पीटीआई अध्यापकों का अनशन और ये है वो तस्वीर जिसमें मांगों को लेकर नेहरू पार्क में नारेबाजी करते ग्रामीण चौकीदार सभा के सदस्य। पूरी खबर जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना। पूरी खबर इस प्रकार है। पीटीआई की बहाली को लेकर 1 अक्टूबर को सीएम से होगी वार्ता। हरियाणा शारीरिक शिक्षक संघर्ष समिति का कार्मिक अनशन सोमवार को बानवेवें दिन भी रहा जारी। लघु सचिवालय के बाहर किए जा रहे अनशन की अध्यक्षता जिला संघर्ष समिति के प्रधान अनिल मलिक ने की। समिति के प्रेस प्रवक्ता दिलबाग जाखड़ ने कहा कि 13 सितंबर को मुख्यमंत्री के करनाल विधानसभा प्रतिनिधि संजय भटला ने रैली स्थल पर पहुंचकर लिखित रूप में पीटीआई के प्रतिनिधिमंडल को 1 अक्टूबर को चंडीगढ़ में मुख्यमंत्री से मुलाकात के लिए आमंत्रित किया है। उन्होंने कहा है कि सरकार बर्खास्त पीटीआईयों की हर संभव सहायता का प्रयास करेगी। महारैली में सर्व कर्मचारी संघ के प्रदेश अध्यक्ष सुभाष लांबा ने मंच से फैसला सुनाते हुए कहा कि 17 से 26 सितंबर तक उप मुख्यमंत्री और सभी कैबिनेट मंत्रियों के आवास का घेराव किया जाएगा। अगर 1 अक्टूबर को सरकार से वार्ता विफल होती है तो 2 अक्टूबर से प्रदेश में चारों तरफ से कर्मचारी जत्थे निकलकर सरकार के खिलाफ पोल खोल अभियान की शुरुआत करेंगे। इस अवसर पर दिलबाग, श्री भगवान, रमेश, जंगीर, महेंद्र, सुरेंद्र और राम कुमार मौजूद रहे। और दोस्तों, ये थी आज की पीटीआई शिक्षकों से संबंधित जींद से ताजा तरीन जानकारी। इसी प्रकार की ताजा तरीन जानकारी प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना और यदि आपको वीडियो पसंद आया तो कमेंट में जरूर बताना। नमस्कार साथियों, धन्यवाद साथियों।